नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Abhinay Gupta और आप सभी का स्वागत है Abhinay Gupta education classes पर। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं हास्य रस। दोस्तों हास्य रस जो है वो आपके यूपी बोर्ड, एमपी बोर्ड, प्रतियोगी परीक्षाओं और कई सारी परीक्षाओं में पूछे जाने वाला टॉपिक है। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली है, तो प्लीज़ लास्ट तक जरूर देखें। तो दोस्तों बात कर रहे थे हम लोग हास्य रस की। दोस्तों हास्य रस जो होता है इसका जो स्थायी भाव होता है वो होता है हास्य, मतलब कि हास्य रस का स्थायी भाव हास होता है, यानी कि हंसी। और इसकी परिभाषा क्या होती है, इसकी परिभाषा भी अगर देखें तो दोस्तों इसकी परिभाषा होती है आपकी, जहाँ पर किसी विचित्र स्थितियों या परिस्थितियों के कारण हास्य की उत्पत्ति होती है। क्या कह रहा है दोस्तों कि जहाँ पर किसी विचित्र, विचित्र मतलब कि बहुत ही अलबेला इंसान या अलबेला स्थिति या परिस्थितियों के कारण जब हास्य की उत्पत्ति होती है, किसकी उत्पत्ति, हास्य की उत्पत्ति होती है, उसे ही आपका हास्य रस कहा जाता है। इसके अंतर्गत आपकी वाणी, वेशभूषा आदि की विकृति देखकर मन में जो विनोद का भाव उत्पन्न होता है, मन में जो विनोद का भाव उत्पन्न होता है उससे हास्य की उत्पत्ति होती है और इसे ही आपका हास्य रस कहा जाता है। तो दोस्तों परिभाषा समझिए कि कहना क्या चाह रहा है। ये कहना चाह रहा है कि जहाँ पर किसी विचित्र स्थितियों, मतलब कि बहुत ही अलबेली स्थितियों या परिस्थितियों के कारण जब मन में हास्य की उत्पत्ति होती है, समझ रहे हो आप लोग, जैसे किसी की वेशभूषा को देखकर अरे इसकी वेशभूषा तो बहुत अलग है, तो हंसी उत्पन्न हो रही है ना, तो यहाँ पर क्या होगा, आपका हास्य रस होगा। तो इसके उदाहरण देखते हैं दोस्तों। इसका उदाहरण है आपका, पैसा पाने का तुझे बतलाता हूँ प्लान, कर्ज लेकर बैंक से हो जा अंतर्धान। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर बता रहा है कि पैसा पाने का तुझे बतलाता हूँ प्लान, कर्ज लेकर बैंक से हो जा अंतर्धान। तो दोस्तों यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हंसी आ रही है कि बैंक से कर्ज लेकर और अंतर्धान हो जाओ, पैसा बन जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर क्या आ रही है, हंसी आ रही है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, आपका हास्य रस हो जाएगा। अगला उदाहरण है, नाना वाहन नाना बेसा, बिहसे शिव समाज निज देखा, निज देखा। तो यहाँ पर क्या हो रहा है दोस्तों, यहाँ पर नाना वाहन मतलब नाना प्र, नानक प्रकार के वाहन और नाना बेसा नानक प्रकार की वेशभूषा, मतलब कि नाना वाहन नाना बेसा बिहसे शिव समाज निज देखा। तो कई लोग किसी पर गए, किसी पर, मतलब अलग अलग वाहन से गए, तो पूरा समाज जो रहा वो देख के हंस रहा था। तो दोस्तों हास्य रस आप लोग समझ गए होंगे। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत।